दोस्तों अगर आप भी डाइविटीज मध में सुगर की समस्थे से पेडित रहते हैं तो उसके लिए बहुत ही अच्छा एक घरेल उपाय बताऊंगा आपको इस उपाय को अगर आप अपना लेते हैं तो साथ दिन में आप अपने मध में को सुगर को कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा उपाय है दोस्तों जो चीजे बताऊंगा पनसारी के हाँ असारी से मिल जाएंगी आनलाइन भी उपलब्ध है आप खरीद कर इसका पाउडर तयार करके रख ले एक एक चमच आप लेंगे आप सुगर को 100% सिर्फ साथ दिनों में कंट्रोल कर लेंगे सुगर लेवल चाहे 300 हो चाहे 300 हो चाहे दोस्तों पनीर के फूल यह आपको पनसारी के हमिल जाएंगे पनीर के फूल आप मांग लीजिए और यह आपको आनलाइन अमेजान फिलिप कार्ड पे उपलब्ध है आप गूगल पर डालेंगे पनीर के फूल तो बहुत सारी वेवसाइड हैं वहाँ से आप खरी सकते हैं पनीर के फोल तो 100 ग्राम आप पनीर के फोल ले लेना है ये सूखे आते हैं इसके साथ दोस्तों आपको जामून की गुठली लेना है सूखी जामून की गुठली लेना है ये भी पंसारी के हमिल जाएगी आनलाइन वियू पलब दें दोस्तों तो 100-100 ग्राम दोनों को लेना ह अब आपको लेना कैसे है एक चम्मच आपको लेना है सुबए आपको खाली पेट एक चम्मच खा लेना है उसके बाद हलका गुनगुना एक कप तक आप पानी पी ले और इसी प्रकार से एक बार आप रात को ले रात में जब सोने के लिए आप जाते हैं तो सोने से पहले एक कप हलका गुनुना पानी पिले एक हptे बाद दोस्तों आपको सुगर लेवल चेक कराकर मुझे कमेंट में जरूर बताना है बहूत ही अच्छा उपाये दोस्तों सुगर की एक राम मारा उस्द ये दोस्तों बहुत ही बहतरीन उपाये दोस्तों